नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं harish tiwari आप सबका स्वागत करता हूं आपके बहुत ही प्यारे चैनल यहाँ पे world affairs के अंदर। साथियों आज हम बात करने वाले देखिए ब्लड के और कंपोनेंट्स के बारे में, जिसके ऊपर मैं आपको पहले एक वीडियो दे चुका हूं। देखिए साथियों, तो जैसा आपको मैंने उस वीडियो में बताया था कि जो ब्लड की बात की जाती है तो ब्लड यहाँ पे देखिए दो कंपोनेंट से मिलकर बना है। एक कंपोनेंट पाया जाता है लिक्विड स्टेट के अंदर जिसे बोलते हैं प्लाज्मा, और यहाँ पे कुछ कंपोनेंट्स हैं जो पाए जाते हैं पे सॉलिड स्टेट में जिसे बोलते हैं ब्लड सेल्स। देखिए ब्लड सेल्स कह दीजिए, ब्लड कार्पल्स कह दीजिए, आपके ऊपर डिपेंड करता है। वैसे मैं बता दूं मेरे साथियों कि यहाँ पे किताबों के अंदर मतभेद है, सेल्स कहें या कार्पल्स कहें, एक्चुअली दोनों कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे हम जब बात की जाएगी प्लाज्मा को लेके, तो प्लाज्मा देखिए यहाँ पे लिक्विड स्टेट में पाया जाने वाला एक येलोइश पदार्थ है जो यहाँ पे एक ब्लड को देखिए कहीं ना कहीं जो मूवमेंट है, जो इसका लिक्विडिटी है वो बढ़ाने का काम करता है। वहीं पर कुछ पदार्थ है जो सॉलिड सॉलिड स्टेट में पाए जाते हैं, जिसमें RBC है, that is red blood cell जिसे बोलते हैं रेड ब्लड कार्पल्स भी छोटा सा शेप है। दूसरा है यहाँ पे WBC जिसे बोलते हैं व्हाइट ब्लड सेल्स, जिसे बोलते हैं मेरे साथ व्हाइट ब्लड कार्पल्स भी, और लास्ट में है platelets जिसे बोलते हैं रक्त बिंबाणु। चलिए अब क्वेश्चन बनता है कि हमारे बॉडी के अंदर क्या हमारे ब्लड के अंदर इनकी कंपोजिशन कितनी है, हमारे ब्लड में कितना कितना पाया जाता है। देखिए इसको मैंने देखिए इसके पहले वाले पार्ट में पूरा कवर किया था, लेकिन मैंने सिर्फ यहीं पे यहीं तक कवर किया है। आज इसके आगे की जो बात है बहुत डिटेल से बताने वाला हूं, और ये पार्ट मेरे साथियों एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसमें आपको मैंने सारा का सारा जो ब्लड का इंट्रोडक्शन था वो दे दिया था, और इस पार्ट के अंदर मैं ब्लड के अंदर पाए जाने वाले मेन कंपोनेंट्स की बात करने वाला हूं। और यकीन मानेगा कि एग्जामिनेशन के अंदर बहुत कुछ नया है जो आपको देखने को मिलने वाला है, और उस एग्जामिनेशन के अंदर जितनी भी चीजें बन सकती हैं उन सबका कंसेप्ट हमने इस क्लास में कवर किया हुआ है। ठीक है बच्चे, बहुत ही शानदार तरीके से लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। इस वीडियो का टारगेट है कम से कम बीस हजार लाइक्स का। मेरे साथियों बीस हजार लाइक्स तो आने चाहिए, इतना तो मेहनत बनती है मेरी। चलिए अगर बात की जाए यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे RBC है, WBC है और यहाँ पे platelets हैं। अगर RBC की बात की जाए मेरे साथियों तो हमारे शरीर के अंदर यहाँ पे पर माइक्रोलीटर यहाँ पे फोर टू फोर पॉइंट सेवन से सिक्स पॉइंट वन यहाँ पे मिलियंस देखिए RBC पाई जाती है। वहीं पे हम जब बात करते हैं मेरे साथियों पे किसके बारे में, WBC के बारे में, तो WBC की जब बात की जा रही है तो पर माइक्रोलीटर यहाँ पे पैंतालीस सौ से लेके ग्यारह हजार के आसपास यहाँ पे WBC मिलेगी। और वहीं पे platelets की जब बात करेंगे, रक्त बिंबाणु की जब बात करते हैं तो पर माइक्रोलीटर यहाँ पे डेढ़ लाख से लेके यहाँ पे साढ़े चार लाख के आसपास जो platelets हैं वो पाई जाती हैं। अगर देखा देखा जाए इनका आकार कैसा है, शेप कैसा है, तो RBC का शेप बहुत छोटा मिलेगा, संख्या ज्यादा है, शेप छोटा है। WBC की देखिए संख्या कम है, संख्या ज्यादा है, शेप यहाँ पे बड़ा है, और platelets की संख्या भी यहाँ पे लेकिन नॉर्मल होती है। तो हमारे शरीर में सबसे ज्यादा संख्या में पाया जाने वाला जो मेन कंपोनेंट है कंपोनेंट है ब्लड का, वो कौन सा पे RBC है, जिनकी संख्या बहुत ज्यादा है लेकिन आकार बहुत छोटा होता है। वहीं पर हम जब बात करते हैं WBC की मेरे साथियों, इनका संख्या बहुत कम है लेकिन आकार कैसा है, बड़ा है। और platelets की संख्या यहाँ पे WBC के यहाँ पे संख्या के लगभग आसपास की है और आकार भी लगभग आसपास का माना गया है। अब देखिए साथियों, हम जरा बात करते हैं मेन ब्लड कंपोनेंट्स के बारे में। देखिए तो हमारे ब्लड के अंदर जो ब्लड कार्पल्स मिलते हैं, जिन्हें बोलते हैं लाल रक्त कणिकाएं या श्वेत रक्त कणिकाएं या platelets, तो मेरे साथियों इन्हें बोलते हैं ब्लड कार्पल्स। और ब्लड कार्पल्स यहाँ पे तीन तरह के होते हैं, जिसमें पहला है हमारा RBC. RBC का जो साइंटिफिक नेम है ये पूछेंगे मेरे साथियों, वो कौन सा पे एरिथ्रोसाइट है। platelets का जो वैज्ञानिक नाम है वो है थ्रोम्बोसाइट, ये साइंटिफिक नेम आपसे पूछेंगे। वहीं पे RBC का जो साइंटिफिक नेम है मेरे साथियों वो यहाँ पे एरिथ्रोसाइट। और यहाँ पे देखिए व्हाइट ब्लड सेल को मेरे साथियों कहा जाता है ल्यूकोसाइट। ये आपसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा गया है। अब आता है मेन पोर्शन, ये है RBC. RBC देख पाएंगे एक छोटा सा है, इसका जो वैज्ञानिक नाम दिया गया है, जो साइंटिफिक नेम है वो कौन सा पे एरिथ्रोसाइट है। WBC यहाँ पे कौन सा है, ल्यूकोसाइट है, काफी बड़ा है। और platelets कौन सा मेरे साथ में थ्रोम्बोसाइट है। देखिए एग्जामिनेशन में ना इनके वैज्ञानिक नाम से, साइंटिफिक नेम से ही क्वेश्चन पूछा जाता है मेरे साथियों। चलो आप यहाँ पे देख पाएंगे बहुत ही अच्छी तरीके से स्क्रीन पर। तो यहाँ पे ब्लड वेजल है, कोई देखिए नस बहरी है, एक्चुअली नस नहीं होती यहाँ पे, इसे बोलते हैं देखिए रक्त कणिकाएं या रक्त नलिकाएं कहते हैं, जिसे बोलते हैं ब्लड वेजल्स, जो दो प्रकार की होती है, आर्टरीज और वीन। तो ये कोई आर्टरी है जिसका एक डायग्राम आपको यहाँ पे दिखाई देने वाला है, क्रॉस सेक्शनल डायग्राम दिखाई देने वाला है। तो इस आर्टरी के अंदर देखिए जो लिक्विड लिक्विड स्टेट आप देख पाएंगे, जो लिक्विड लिक्विड कंपोनेंट है इसे बोलते हैं प्लाज्मा, जो पूरे ब्लड का लगभग 55% होता है। यहाँ पे देखिए आपको WBC नजर आने वाली है। हमारे शरीर में, मानव शरीर के अंदर यहाँ पे पांच तरह की WBC है जो पाई जाती हैं, जिसमें देखिए पहला है लिम्फोसाइट, दूसरा है बेसोफिल्स, फिर इसानोफिल्स है, मोनोसाइट है, न्यूट्रोफिल्स है। ये पांच तरह की WBC है जो पाई जाती है और आप बहुत सारे RBC और बहुत सारे platelets को पे देख पाएंगे। तो ब्लड कंपोनेंट्स की जब बात की जाएगी, देखिए रक्त कणिकाओं की हम बात करते हैं, ब्लड कार्पल्स की बात करते हैं, तो उनमें सबसे ज्यादा संख्या में पाया जाने वाला जो मेन कंपोनेंट है वो RBC है। और RBC की हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम बात करते हैं रक्त प्लाज्मा की, जिसको नाम दिया गया है blood plasma. एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बहुत सारी बातें हैं जो डिटेल से बताने वाला हूं मेरे साथियों, और जैसा आपको मैंने पहले कहा था कि ये जो लेक्चर है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए तो यहाँ पे जब blood plasma की बात करते हैं तो यहाँ पे blood plasma हमारे शरीर के ब्लड का टोटल यहाँ पे 55% के आसपास होता है। कई किताबें 55% बोलती हैं, कई किताबें यहाँ पे 60% बोलती हैं, ज्यादा वेरिएशन नहीं है, 55-60 के आसपास एक ही बात है। ठीक है बच्चे सुनो, तो प्लाज्मा देखिए यहाँ पे येलो एल्कलाइन फ्लूइड है, यानी कि ये हमारे शरीर के रक्त में पाया जाने वाला पीला क्षारीय द्रव है। और हमारे शरीर के अंदर यहाँ पे 90% देखिए जो वाटर है वो प्लाज्मा फॉर्मेशन करता है और 10% यहाँ पे अदर सब्सटेंस हैं जो प्लाज्मा का फॉर्मेशन करेंगे। अगर प्लाज्मा की बात की जाए तो प्लाज्मा देखिए यहाँ पे चिपचिपा होता है मेरे साथियों, जिसमें बहुत सारे प्रोटीन्स पाए जाते हैं। एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछेंगे कि प्लाज्मा में कौन कौन से प्रोटीन्स मिलने वाले हैं, तो याद कर लीजिए मेरे साथियों कि प्लाज्मा में सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाने वाला जो प्रोटीन है वो है एल्बुमिन। और एल्बुमिन की जब बात करते हैं तो लगभग 60% जो प्लाज्मा कंपोनेंट है वो एल्बुमिन से बना हुआ है। यहीं पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोटीन है जिसका नाम है फाइब्रोजेन, फाइब्रोनोजेन। और फाइब्रोनोजेन की जब बात करते हैं तो 4% के आसपास जो प्लाज्मा कंपोनेंट है वो फाइब्रोनोजेन से बना हुआ है। आपको बता दूं मेरे साथियों कि फाइब्रोनोजेन काम क्या करता है, आप यहां पे देख पाएंगे फाइब्रोनोजेन।
हमारे ब्लड में जो ब्लड क्लॉटिंग होती है, जिसे बोलते हैं रक्त का थक्का जम जाना, तो रक्त का थक्का जमाने के लिए यहाँ पे जिस प्रोटीन की बहुत ज्यादा आवश्यकता पड़ती है, बहुत ज्यादा हेल्प मिलती है मेरे साथियों, इसका नाम है फाइब्रोनोजेन। आपको बता दूं कि यदि आपका कभी दिल टूटा हो तो आप यहाँ पे कई बार इस तरह के जो कार्य है वो करने की कोशिश करते हैं जो बहुत ज्यादा गलत है मेरे साथियों, ठीक है। तो यहाँ पे मान लीजिए कि अगर आपने इस प्रकार का कार्य किया तो हमारे शरीर के अंदर कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो यहाँ पे घाव को भरने का काम करते हैं। यस, तो हमारे शरीर के अंदर ऐसे तत्व, हमारे शरीर के अंदर ऐसे पाए जाने वाले कंपोनेंट जो किसी भी घाव को अंदर से भर देते हैं, उसे बोलते हैं ब्लड क्लॉटिंग। तो ब्लड क्लॉटिंग के अंदर यहाँ पे बहुत सारे प्रोटीन्स हैं, बहुत सारे विटामिन काम करते हैं, और ये जो क्लॉटिंग फैक्टर्स हैं मेरे साथियों किसमें पाए जाते हैं? प्लाज्मा में और Platelets में पाए जाते हैं। तो जो फाइब्रोनोजेन है ना, फाइब्रोनोजेन जो प्लाज्मा में पाया जा रहा है फोर परसेंट, वो यहाँ पे ब्लड की क्लॉटिंग करने में हेल्प करता है और इस कारण से आपकी जान बच जाती है। अगर मान के चलिए कि हमारे शरीर में इसकी कमी हो जाती तो आपके काटने से बहुत सारा रक्त है जो बह जाता है और इंसान की मृत्यु हो जाती है। देखिए जो शुगर पेशेंट होते हैं ना, जिनके अंदर जिनके अंदर जिनके शरीर में ग्लूकोज का लेवल बहुत ज्यादा हाई होता है, उनके शरीर में फाइब्रोनोजन की कमी हो जाती है और जिस कारण से छोटी भी इनको कट लग जाए तो बहुत ज्यादा मात्रा में जो ब्लड है वो निकल जाता है। जब किसी पेशेंट को हॉस्पिटल में एडमिट किया जाता है तो सब पूछा जाता है कि आप ग्लूकोज पेशेंट है कि नहीं है, आपको डायबिटीज या शुगर है कि नहीं है। अगर होता है मेरे साथियों तो कभी भी उन पेशेंट का यहाँ पे चीरा फाड़ी वाला ऑपरेशन नहीं किया जाता। कोशिश की जाती है कि उनके शरीर की जितनी भी समस्या है वो बिना चीरा फाड़ी के कर दिया जाए, और यदि चीरा फाड़ी बहुत ज्यादा आवश्यकता पड़ जाए, अगर यहाँ पे सिरिंज बहुत ज्यादा आवश्यकता पड़ जाती है तो उनके खून को थोड़ा सा गाढ़ा किया जाता है ताकि क्लॉटिंग यहाँ पे ज्यादा हो जाए। ठीक है साथियों, ये आपको बेसिक बात पता होनी चाहिए। ठीक है, चलो अगर बात की जाए हमारे शरीर में एंटीबॉडीज, <clears throat> ये शब्द आपने आजकल बहुत सुना होगा, एंटीबॉडीज एंटीबॉडीज एंटीबॉडीज। तो हमारे शरीर के अंदर देखिए बेसिकली जो एंटीबॉडीज का फॉर्मेशन होता है वो प्लाज्मा के अंदर होता है। आपने सुना होगा मेरे साथियों कि जो यहाँ पे कोविड पेशेंट रहे हैं, जैसे मैं रहा था, तो हमसे कहा जाता है कि यहाँ पे अपने प्लाज्मा को दान दीजिए। प्लाज्मा को दान इसलिए बोलते हैं क्योंकि हमारे प्लाज्मा के अंदर यहाँ पे एंटीबॉडीज का फॉर्मेशन हो चुका है, और आप जानते हैं कि एंटीबॉडीज वो तत्व होते हैं जो किसी भी पैथोजन से लड़ने में ये हमारे शरीर के अंदर इम्यूनिटी को डेवलप करने का काम करते हैं। तो मानव शरीर के अंदर एंटीबॉडीज का जो फॉर्मेशन होता है वो कहां पे होता है? अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो ह्यूमन बॉडी के अंदर जो एंटीबॉडीज का फॉर्मेशन हो रहा है मेरे साथियों, और एंटीबॉडीज जो मेन काम करती है वो कहां पे काम करती है? प्लाज्मा में काम करती है। तभी तो यहाँ पे प्लाज्मा डोनेशन के साथ में एंटीबॉडीज का डोनेशन हो जाता है। और मैं बता दूं साथियों कि एंटीबॉडीज हमारे शरीर में बेसिकली किसी भी पैथोजन से लड़ने में सहायता है। अगर फॉर एग्जाम्पल कोई कोविड पेशेंट रहा है तो कोविड पेशेंट के ठीक होने के बाद उसके शरीर में ऐसी एंटीबॉडीज बन जाएंगी जो किसी भी अन्य कोरोना वायरस या कोविड, जो कोरोना वायरस या कोविड का जो नया स्ट्रेन आ रहा है उससे लड़ने में सक्षम है। अगर उस एंटीबॉडीज को यहाँ पे दान कर दिया जाए तो डेफिनेटली मेरे साथियों यहाँ पे दूसरा व्यक्ति भी उनसे लड़ सकता है। जो आपकी वैक्सीनेशंस हैं तो वैक्सीनेशन भी यहाँ पे सेम काम करती है, सेम प्रोसेस है, बस यहाँ पे आपके शरीर में एक्टिव वायरस आया था, वहां पे इनएक्टिव वायरस है वैक्सीनेशन के अंदर, जो हमें लड़ना सिखाता है।
ब्लड की जो बात करेंगे तो ब्लड के अंदर से देखिए बहुत सारी चीजों को निकाला जाता है, प्लाज्मा को अलग किया जा सकता है, यस, तो हमारे ब्लड में से हमारे प्लाज्मा को अलग किया जा सकता है। इसका मतलब यह है कि ब्लड एक ऐसा मिक्सचर है जिसमें से उनके कंपोनेंट को आप बड़ी आसानी से अलग कर सकते हैं। तो सर ब्लड हमारा कैसा मिक्सचर है जरा बता दीजिए मुझे। तो मैंने बताया आपको पहले वाले लेक्चर के अंदर, इससे पहले जो लेक्चर दिया था मैंने ब्लड के बारे में, उसमें मैंने क्लियर किया था ये कि ब्लड देखने के आधार पर है होमोजीनियस, जिसे बोलते हैं समांगी, और एक्चुअल में देखा जाए तो यहाँ पे क्या सा हेट्रोजीनियस है जिसे बोलते हैं असमांगी। तो आप बड़ी आसानी से इनके जो कंपोनेंट्स हैं इन्हें अलग कर सकते हैं। देखिए हम जब दान करते हैं ब्लड का तो हमारा पूरा ब्लड है जिसमें RBC है, WBC है, platelets है और यहाँ पे प्लाज्मा भी है। लेकिन आप बड़ी आसानी से प्लाज्मा को अलग कर सकते हैं और प्लाज्मा को अलग करने की जो प्रोसेस होती है मेरे साथियों उसे बोलते हैं प्लाज्मा फेरेसिस। तो प्लाज्मा फेरेसिस है। इसी तरह से आप अपने ब्लड में से यहाँ पे platelets को अलग कर सकते हैं मेरे साथियों, जिन्हें बोलते हैं रक्त बिंबाणु। और रक्त बिंबाणु को अलग करने की जो प्रोसेस है उसे बोलते हैं थ्रोम्बोसाइटोपेरेसिस। तो थ्रोम्बोसाइटोपेरेसिस यहाँ पे कंडीशन है, एक अवस्था है किसको अलग करने की ब्लड में से, आपके शरीर में से platelets को अलग करने की। ये सारे के सारे जो बायोलॉजिकल टर्म्स है ये आपके लिए हो सकता है नए हो, लेकिन मैं बता दूं मेरे साथियों मेडिकल साइंस में इनका उपयोग बहुत ज्यादा किया जाता है और डॉक्टर्स ऐसे ऐसे टर्म्स का यूज करके ही कई बार को डरा देते हैं कि जाओ उसके प्लेट में से थोड़ा सा थ्रोम्बोसाइटोपेनासिस लेके आ जाओ या थ्रोम्बोसाइटोपेरेसिस लेके आ जाओ, ऐसी कंडीशन आपसे बोलेंगे, ऐसे शब्द आपसे बोलेंगे। ठीक है बच्चे, ये बेसिक इंफॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए। चलो तो आप यहां पे देखिए यहाँ पे प्लाज्मा का डोनेशन कर सकते हैं मेरे साथियों। तो प्लाज्मा का जो डोनेशन है उसे बोलते हैं प्लाज्मा फेरेसिस। तो प्लाज्मा को कलेक्ट करना हो, प्लाज्मा की जो पूरी की पूरी प्रोसेस होती है मेरे साथियों उसे क्या बोलते हैं, प्लाज्मा फेरेसिस कहते हैं। जहां पे प्लाज्मा को सेपरेट किया जाता है आपके यहाँ पे WBC से, RBC से, और इसे सेपरेटली यहाँ पे ब्लड बैंक में स्टोर कर लिया जाता है। तो ये प्लाज्मा जमे नहीं, इसके लिए बहुत सारे कोएगुलेटिंग फैक्टर्स हैं जिसमें मिलाए जाते हैं, बहुत सारे ऐसे तत्व मिलाए जाते हैं जिनसे प्लाज्मा जमता नहीं है, और आप एक साल तक यहाँ पे प्लाज्मा को स्टोर करके रख सकते हैं अगर ब्लड बैंक आपका यहाँ पे कैसा है, अच्छा है तो, अगर ब्लड बैंक के पास आपके प्रॉपर फ्रीजिंग प्रॉपर्टी है तो। ठीक है बच्चे सुनो, अब क्वेश्चन बनता है सर सीरम और प्लाज्मा में डिफरेंस क्या, हमने बहुत बार सुना है सर सीरम भी होता है प्लाज्मा भी होता है। तो सुनिए देखिए साथियों, आपको बता दूं कि सीरम और प्लाज्मा में बेसिक डिफरेंस क्या है। हमारे शरीर के अंदर देखिए जो लिक्विड स्टेट में पाया जाने वाला ब्लड का पार्ट है इसे बोलते हैं प्लाज्मा। आप जब प्लाज्मा में से क्लॉटिंग फैक्टर जिसे कह सकते हैं विटामिन के या प्रोटीन कौन सा पे फाइब्रोनोजेन है, तो आप जब प्लाज्मा में से क्लोटिंग फैक्टर को यहाँ पे आप कह सकते हैं विटामिन के को या फाइब्रोनोजेन जो प्रोटीन पाया जाता है इसे हटा देते हैं तो बचा हुआ जो पार्ट होता है इसे बोलते हैं सीरम। आपको बता दूं मेरे साथियों एक्चुअल में जो ब्लड का अध्ययन होता है वो सीरोलॉजी होता है, जिसमें सीरम का अध्ययन किया जाता है। यहाँ पे सीरोलॉजी होती है। देखिए यहाँ पे बता दूं कि टाइफाइड के लिए टेस्ट किया जाता है जिसे बोलते हैं वायरल टेस्ट या वायरल टेस्ट, वायरल टेस्ट कहते हैं। तो वायरल टेस्ट एक्चुअल में सीरम का अध्ययन है, सीरोलॉजी कहते हैं। तो याद कर लीजिएगा कि प्लाज्मा में से जब यहाँ पे विटामिन के या कह सकते हैं कि फाइब्रिनोजन को हटा दिया जाए तो बचे हुए पार्ट को हम क्या बोलते हैं मेरे साथ, सीरम कहते हैं। आप जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए जो आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
चलिए साथियों देखिए, अब देखिए हम जब बात करें यहाँ पे आगे तो क्वेश्चन बनता है सर कि क्लॉटिंग करते समय यहाँ पे कौन सा यहाँ पे एलिमेंट है जो बहुत ज्यादा यूज होता है। देखिए एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जाएगा तो याद कर लीजिए मेरे साथियों कि जब भी हमारे शरीर में शरीर में ब्लड क्लॉटिंग होती है, जब घाव भर जाते हैं ना, तो खून देखिए जो रक्त है वो अपने आप यहाँ पे उस घाव को भर देता है, जिसे बोलते हैं ब्लड क्लॉटिंग। तो ब्लड क्लॉटिंग में बहुत सारे फैक्टर्स काम करते हैं, ये बेसिक फैक्टर आपको पता होना चाहिए। देखिए मैं आपको सारी की सारी बातें यहाँ पे डिटेल से बताता हूँ, जरा देखिएगा। तो यहाँ पे थ्रोम्बोप्लास्टिन एक तत्व है, जब थ्रोम्बोप्लास्टिन में यहाँ पे प्रोथ्रोम्बिन और कैल्शियम मिल जाता है तो बनता है थ्रोम्बिन। ये थ्रोम्बिन क्या करता है, यहाँ पे फाइब्रिनोजेन जो यहाँ पे पाया जा, जाने वाला प्रोटीन है, इसके साथ धागे का निर्माण करता है जिसे बोलते हैं फाइब्रिन। ये फाइब्रिन देखिए हमारे शरीर में पाए जाने वाले जो ब्लड कार्पल्स हैं, RBC है, WBC है, platelets हैं, इनके साथ मिलकर हमारे ब्लड को क्लॉट कर देता है। यहाँ पे देखिए उसका थक्का जमा देता है। तो ये पूरी की पूरी प्रोसेस मैंने बता दी है। अगर आपसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछ के ना मेरे साथियों, तो यहां से जरूर पूछेंगे कि थ्रोम्बोप्लास्टिन, यहाँ पे प्रोथ्रोम्बिन और कैल्शियम मिलकर किसका निर्माण करते हैं, थ्रोम्बिन का निर्माण करते हैं। थ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजेन यहाँ पे किसका निर्माण करते हैं, फाइब्रिन का निर्माण करते हैं। और फाइब्रिन ही मेन रूप से यहाँ पे हमारे शरीर के अंदर जो ब्लड ब्लड क्लॉटिंग होती है उसे करने में काम करता है। तो ब्लड क्लॉटिंग में देखिए एक एलिमेंट है यहाँ पे जो काम कर रहा है जिसका नाम है कैल्शियम। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो ये पूछेंगे जरूर मेरे साथियों। चलो अब हम बात करते हैं यहाँ पे देखिए RBC की, जिसके अब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे यहाँ पे RBC. देखिए RBC की हम जब बात करते हैं मेरे साथियों, इसे बोलते हैं रेड ब्लड सेल्स या रेड ब्लड कार्पल्स। हिंदी में कहा जाए तो हिंदी में से कहते हैं लाल रक्त कोशिकाएं या लाल रक्त कणिकाएं, आप कुछ भी कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं इसके अंदर। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि हमारे शरीर में RBC की जो काउंटिंग है वो किसके द्वारा की जाती है, तो हमारे शरीर के अंदर या ब्लड के अंदर जो RBC को मापा जाता है मेरे साथियों, RBC की जो काउंटिंग की जाती है वो एक डिवाइस के थ्रू की जाती है जिसका नाम है हीमोसाइटोमीटर। यस, आप मेरे पीछे डिवाइस देख पा रहे हैं और इसी डिवाइस का नाम यहाँ पे हीमोसाइटोमीटर, जिसके थ्रू यहाँ पे RBC की काउंटिंग की जाती है। इस डिवाइस को यहाँ पे किसने बनाया था, तो यहाँ पे लुइस चार्ल्स मेलेजे यहाँ पे व्यक्ति थे जिनके द्वारा इस डिवाइस का आविष्कार किया गया था। अब क्वेश्चन बनता है सर कि हमारे शरीर में जो RBC का फॉर्मेशन कहाँ पे होता है, RBC बनती कहाँ पर है, कैसे बनती है, तो जरा सुनिएगा। देखिए हमारे शरीर में RBC की संख्या सबसे ज्यादा होती है। आपको मैं बता चुका था कि पर माइक्रोलीटर यहाँ पे 4.7 से 6.1 मिलियन सेल्स मिलते हैं हमारे शरीर में। तो हमारे ब्लड के अंदर सबसे ज्यादा जो मेन कंपोनेंट पाया जाने वाला है वो कौन सा है, RBC है। और RBC का जो शेप होता है वो छोटा होता है, लेकिन ये संख्या कैसी है, ज्यादा होती है। अब क्वेश्चन बनेगा मेरे साथियों, इनका फॉर्मेशन कहाँ पे होगा, तो RBC का जो फॉर्मेशन होता है वो होता है कहाँ पे मेरे साथियों, लाल अस्थि मज्जा में, रेड बोन मैरो में। आप मेरे पीछे अपनी हड्डी देख पा रहे हैं, अपनी मतलब यहाँ पे हमारे शरीर में लंबी और मोटी हड्डी से। तो हमारे शरीर में जो लंबी और मोटी हड्डी है वो अंदर से कैसी है, खोखली होती है, और उस खोखली हड्डी में पाया जाने वाला जो पार्ट होता है उसे बोलते हैं मैरो कैविटी। और उसी मैरो कैविटी में मेरे साथियों एक पाया जाने वाला पदार्थ है जिसे बोलते हैं अस्थि मज्जा। अस्थि मज्जा दो प्रकार की होती है, एक होती है पीली, एक होती है लाल। तो याद कर लीजिएगा एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से कि RBC का जो फॉर्मेशन है वो होता है लाल अस्थि मज्जा से, यहाँ पे रेड बोन मैरो से, और RBC के फॉर्मेशन की प्रोसेस को बोलते हैं इरेथ्रोपोएसिस। ये इरेथ्रोपोएसिस, तो इरेथ्रोपोएसिस यहाँ पे कंडीशन है, ये अवस्था है किसके फॉर्मेशन की मेरे साथियों, ये कंडीशन होती है यहाँ पे RBC के फॉर्मेशन की। आपसे एग्जामिनेशन में बार बार ये क्वेश्चन लगातार पूछा जाएगा। चलिए अब जरा देखिए ध्यान से, बहुत ही बेहतरीन। तो हमारे शरीर में देखिए जो अस्थि मज्जा पाई जाती है मेरे साथियों, वहां से RBC बनती है, और RBC के बनने की जो अवस्था है, जो फॉर्मेशन होने की जो कंडीशन, उसे बोलते हैं यहाँ पे इरेथ्रोपोएसिस। अब हमारे शरीर में दो से तीन मिलियन जो ब्लड सेल्स हैं ये बनते हैं, जैसा आपको हमने बताया था कि एवरी सेकेंड यहाँ पे दो से तीन मिलियन जो ब्लड सेल्स हैं उनका फॉर्मेशन होता है, और हमारे शरीर में RBC का जो फॉर्मेशन होता है वो होता है लाल अस्थि मज्जा से, जैसा आपको हमने बताया था। अब हमारे शरीर में RBC जाती है कहां पर, ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछा जाएगा आपको। हमारी बॉडी में यहाँ पे एक छोटा सा पार्ट है जो नजर आ रहा होगा जिसे बोलते हैं स्पीलन, और ये जो स्पीलन है मेरे साथी इसे बोलते हैं प्लीहा। RBC सारी की सारी जो RBC हैं वो जहां कहां पे जाके खत्म हो जाती है, कहां पे जाके स्टोर होती है, तो याद कर लीजिए मेरे साथियों कि हमारे शरीर में जो RBC हैं वो स्पिलन में जाके खत्म हो जाती है। और RBC का जो ग्रेवयार्ड है, RBC का कब्रिस्तान है, ये किसे कहा गया मेरे साथियों, प्लीहा को कहा गया है। अब क्वेश्चन बनेगा कि हमारे शरीर में पाई जाने वाली RBC की लाइफ लाइफ स्पैन कितनी होती है, जीवन काल कितना होता है, तो बीस से लेके एक सौ बीस दिन। आप कह सकते हैं यहाँ पे देखिए बीस से लेके यहाँ पे मेरे साथियों पे तीन से चार महीने की, जब तीन महीने कह दीजिए तो तीन महीने का जो टाइम पीरियड है, तीन से चार महीने का जो टाइम पीरियड है वो RBC का यहाँ पे क्या है देखिए मेरे साथ जीवन काल है। और प्रोसेस ऑफ ब्रेकडाउन है कि यहाँ पे पुरानी RBC का खत्म हो जाना, सुनो ध्यान से जो मैं बोलने वाला हूं, तो हमारे शरीर में पुरानी RBC का जो खत्म हो जाना, ऐसी प्रोसेस को बोलते हैं हीमोलाइसिस। तो हीमोलाइसिस एक्चुअल में एक प्रोसेस है, इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है मेरे साथियों, इसे बोलते हैं the breakdown of the old RBC. हमारे शरीर में जो ओल्ड RBC हैं वो खत्म हो जाती हैं, और सारी की सारी जो ओल्ड RBC है मेरे साथियों वो कहां पे जाके खत्म होती हैं, स्पिलन में, जिसे बोलते हैं यहाँ पे कौन सा प्लीहा कहते हैं, तो वहां पे जाके खत्म हो जाती हैं। यहाँ पे पहले स्पेरोसाइट का निर्माण करेंगी। देखिए स्पेरोसाइट क्या होता है, यहाँ पे जो RBC वो अंदर से चिपकी हुई होती है, जब ये खत्म होने की अवस्था में आती है तो ये फूल जाती है और इसे बोलते हैं स्फेरोसाइट। तो स्फेरोसाइट का फॉर्मेशन करती है मेरे साथियों, और बाद में इनका जो पोषण होता है वो Blood Plasma में जाके मिल जाता है। अब RBC में ही देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट मिलता है जिसे बोलते हैं हीमोग्लोबिन। अगर आपसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जाए मेरे साथ कि हीमोग्लोबिन कहां पाया जाता है, तो हीमोग्लोबिन पाया जाता है हमारे RBC में। As you can see on the picture behind me कि आप देख पाएंगे कि यहाँ पे RBC है जिसे बोलते हैं एरिथ्रोसाइट। इसी आरबी के अंदर देखिए पाया जाने वाला पार्टिकल है जिसे बोलते हैं हीमोग्लोबिन, और इसी हीमोग्लोबिन में होता है पे हीम, और इसी हीम के अंदर देखिए एक यहाँ पे एक एलिमेंट मिलने वाला है जिसका नाम है लोहा। तो अगर एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछ लिया जाए आपसे कि ये बता दीजिए कि हीमोग्लोबिन का जो फॉर्मेशन है वो कहाँ पे होता है, हीमोग्लोबिन कहाँ पे पाई जाती है, तो हमारे शरीर में जो हीमोग्लोबिन पाई जाती है मेरे साथियों वो कहाँ मिलती है, RBC में पाई जाती है। आप मेरे पीछे देख पाएंगे कि यहाँ पे RBC है और इसी RBC में देखिए छोटे छोटे पार्टिकल्स मिलने वाले हैं, छोटे छोटे यहाँ पे कंपोनेंट्स मिलने वाले हैं, इन्हीं को बोलते हैं हीमोग्लोबिन। सही मायने में देखा जाए तो हीमोग्लोबिन के द्वारा ही यहाँ पे ऑक्सीडेशन की प्रोसेस की जाती है। ऑक्सीकरण की जितनी भी प्रोसेस हो रही है वो हीमोग्लोबिन के द्वारा की जा रही है। RBC का मेन काम होता है हमारे हर सेल तक, हमारे हर टिश्यूज तक, हमारे हर ऑर्गन्स तक यहाँ पे ऑक्सीजन को पहुंचाना और कार्बन डाइऑक्साइड को वापस लाना। तो ये जो मेन काम है वो किया जा रहा है हीमोग्लोबिन के द्वारा। एक्चुअल में देखा जाए तो RBC का जो ऑक्सीडेशन है वो हीमोग्लोबिन का ऑक्सीडेशन होता है और हीमोग्लोबिन ऑक्सीडेशन के बाद यहाँ पे फॉर्मेशन करती है ऑक्सी हीमोग्लोबिन का, और इसी ऑक्सी हीमोग्लोबिन में मेरे साथियों यहाँ पे लोहा गर्म हो जाता है और यहाँ पे देखिए RBC का जो रंग है, RBC का जो कलर है वो बदल जाएगा, जो हो जाता है रेड या कि लाल। तो RBC का जो लाल रंग है बेसिकली वो ऑक्सीकरण के कारण आता है। किसके ऑक्सीडेशन के कारण? आंसर है हीमोग्लोबिन के ऑक्सीडेशन के कारण। तो मैं बता दूं मेरे साथियों कि हमारी एक ड्रॉप, देखिए साथियों, तो एक RBC की जब बात की जाएगी तो एक RBC में लगभग यहाँ पे 280 मिलियन हीमोग्लोबिन के जो मॉलिक्यूल्स है वो पाए जाते हैं। याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देख पाएंगे यहाँ पे कि किस तरह से RBC के द्वारा यहाँ पे ऑक्सीडेशन हो रहा है हमारे आसपास के सेल्स का, हमारे आसपास के टिश्यूज का। लेकिन ये जो मेन ऑक्सीडेशन किया जा रहा है ये RBC नहीं कर रही है मेरे साथियों, RBC में पाया जाने वाला हीमोग्लोबिन कर रहा है। ये बेसिक बात मैंने बता दी है। अब सुनो होता क्या है कि जहां कहीं पर धुआं उठ रहा हो, जहां पे देखिए कभी आग लग जाती है तो आग से बहुत सारा धुआं निकलता है और धुएं में जाने से इंसान की मृत्यु हो जाती है। सही बात है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि धुएं के अंदर एक हार्मफुल गैस मिलती है जिसका नाम है कार्बन मोनोऑक्साइड। मैं बता दूं आपको बहुत इंपॉर्टेंट बात कि हमारे शरीर में पाए जाने वाली हीमोग्लोबिन यहाँ पे कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ अटैचमेंट बहुत ज्यादा रखती है। अगर हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन को ऑक्सीजन मिले और एक जगह पे मिले कार्बन मोनोऑक्साइड, तो हीमोग्लोबिन कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ यहाँ पे बॉन्ड फॉर्मेशन करेगी। और यदि यहाँ पे हीमोग्लोबिन ने कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ बॉन्ड फॉर्मेशन कर दिया तो हमारे शरीर में बहुत सारे कार्बनिक एसिड की मात्रा बढ़ जाती है और कार्बनिक अम्ल की मात्रा बढ़ जाने से इंसान की मृत्यु हो जाती है। तो याद कर लीजिए मेरे साथियों कि हीमोग्लोबिन यहाँ पे किसके साथ जल्दी से बॉन्ड फॉर्मेशन कर सकता है, बंध का निर्माण कर सकता है। तो हीमोग्लोबिन यहाँ पे बहुत जल्दी चेन रिएक्शन करता है कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ में। तभी तो आप कभी भी यहाँ पे धुएं वाले क्षेत्र में जाएंगे जहां पे धुआं उठ रहा होता है तो आपके शरीर में घुटन का एहसास होना शुरू हो जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कार्बन मोनोऑक्साइड आपके शरीर में जितने भी हीमोग्लोबिन है उसके साथ रिएक्शन कर चुका है और यहाँ पे ऑक्सीजन की कैरी नहीं होती है। और जब ऑक्सीजन हमारे शरीर में कैरी नहीं होगा तो डेफिनेटली हमें यहाँ पे बहुत सारी चीजों का सामना करना पड़ सकता है। चलिए बच्चे, ये बेसिक बात मैंने बता दी है। अब हमारे शरीर में देखिए हीमोग्लोबिन की जो मात्रा वो किसके द्वारा मापी जाती है, तो हीमोग्लोबिन की यहाँ पे मात्रा को मापने के लिए, इनकी जो संख्या उन्हें मापने के लिए यहाँ पे डिवाइस होता है जिसे बोलते हैं हीमोमीटर या इसे बोलते हैं हीमोग्लोबिनोमीटर। तो ये डिवाइस है।
आपको बता दूं कि एक पुरुष में, सामान्य पुरुष में 13.5 ग्राम पर डेसीलीटर हीमोग्लोबिन होना चाहिए लो रेंज के अंदर। यहाँ पे हाई रेंज कितनी मेरे साथ यहाँ पे 7.17.5 है। वही महिलाओं की जब बात करते हैं तो मिनिमम यहाँ पे 12.12 ग्राम पर डेसीलीटर यहाँ पे हीमोग्लोबिन होना चाहिए। अगर इससे कम हीमोग्लोबिन पाया जाता है तो हीमोग्लोबिन की कमी से हमारे शरीर में एक कंडीशन बनती है जिसे बोलते हैं एनीमिया। यस, तो अगर आपसे पूछा जाए मेरे साथियों कि एनीमिया की जो कंडीशन है वो किसकी कमी से बनती है, तो एनीमिया की जो कंडीशन है वो बनती है by the lack of the haemoglobin. और आप कह सकते हैं कि हीमोग्लोबिन के कम होने का मतलब होता है RBC का कम होना, क्योंकि हीमोग्लोबिन किसमें पाई जाती है, RBC में ही तो पाई जाती है। ये बेसिक बात आपको पता होनी चाहिए मेरे साथियों। तो हीमोग्लोबिन की कंडीशन के अंदर यहाँ पे मैंने सॉरी एनीमिया की कंडीशन के अंदर आप ही समझ पाएंगे कि RBC की संख्या बहुत ज्यादा घट जाती है। ये हमारे शरीर में नॉर्मल RBC है और ये है एनीमिया जिसमें आप देख पा रहे हैं कि RBC की संख्या कितनी ज्यादा कम हो गई है। देखिए आपको बता दूं कि एनीमिया का जो मेन कारण होता है वो है सिकल सेल का फॉर्मेशन होना। यहां पे मैं बताऊंगा आपको कभी अदर वीडियोस के अंदर कि RBC यहाँ पे सिकल सेल का फॉर्मेशन करती है और सिकल सेल्स की मात्रा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है और जिस कारण से भी यहाँ पे एनीमिया रोग हो जाता है। तो एनीमिया के होने के मेन दो कारण है, पहला है सिकल सेल्स का फॉर्मेशन हो जाना और दूसरा यहाँ पे क्या है मेरे साथी, हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा का कम हो जाना। आपके लिए बहुत प्यारा क्वेश्चन है, क्या आप इसका आंसर मुझे दे सकते हैं कमेंट के अंदर? जल्दी से बताओ मुझे साथ मुझे कमेंट के अंदर, हाँ या ना। I think आप लोगों ने क्वेश्चन पढ़ा होगा। इसमें क्वेश्चन ये पूछा गया है कि what is the breakdown product of the haemoglobin? Bilirubin है, आयरन है, बिलीवर्डिन है या कैल्शियम है? तो याद कर लीजिए मेरे साथियों कि हीमोग्लोबिन के ब्रेकडाउन होने से दो चीजें बनती हैं। तो हीमोग्लोबिन के पहले ब्रेकडाउन से बनता है बिलिरुबिन, बिलीवर्डिन, और इसके फर्दर ब्रेकडाउन से बनता है बिलिरुबिन। आपको बता दूं कि देखिए हीमोग्लोबिन को यहाँ पे जो ब्रेकडाउन करेंगे मेरे साथियों बहुत सारी चीजों का फॉर्मेशन होगा। तो बिलीवर्डिन बनता है मेन पहले ब्रेकडाउन से और इसके फर्दर ब्रेकडाउन से बनता है बिलिरुबिन। जब हमारे शरीर में बिलिरुबिन की मात्रा ज्यादा हो जाती है तो हमें एक रोग होता है जिसे बोलते हैं पीलिया। तो पीलिया रोग तब होता है जब हमारे शरीर के अंदर यहाँ पे ब्लड में किसकी मात्रा ज्यादा बढ़ जाएगी मेरे साथियों, आंसर है बिलिरुबिन की मात्रा ज्यादा बढ़ जाती है और हमारा जो लीवर है ना इसमें सही रूप से काम नहीं कर पाता है। ये बेसिक इंफॉर्मेशन को मैंने बता दी है। चलिए अब देखिए क्वेश्चन बनता है सर कि RBC की संख्या बढ़ती भी है घटती भी है, कैसे होता है? आजकल आप कोविड में एक बहुत एक शब्द बहुत सुन रहे होंगे जिसे बोलते हैं हाइपोक्सिया। देखिए हाइपोक्सिया क्या कंडीशन होती है, जब हमारे शरीर के किसी भी ऑर्गन में ऑक्सीजन की मात्रा बहुत कम हो जाती है, ऑक्सीजन का जो काउंट है बहुत कम चला जाता है, उसे बोलते हैं हाइपोक्सिया। तो हाइपोक्सिया की कंडीशन में बहुत सारे सिग्नल्स पहुंचते हैं ब्रेन पे कि इस ऑर्गन में देखिए कमी हो गई है तो हमारे शरीर के अंदर यहाँ पे प्रोडक्शन को बढ़ाया जाए। तो हमारे शरीर में क्या होता है कि जिस ऑर्गन में हाइपोक्सिया की कंडीशन बन जाती है, यानी कि ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है, तो वहां से देखिए एक प्रकार का सिग्नल है जिसे बोलते हैं ईपीओ।
ईपीओ देखिए एक काइंड ऑफ प्रोटीन कह सकते हैं, एक काइंड ऑफ हार्मोन्स है जिसे बोलते हैं एरिथ्रोपोएटिन। तो एरिथ्रोपोएटिन कहा जाता है अस्थि मज्जा में। अस्थि मज्जा में सिग्नल्स पहुंचते हैं कि नहीं, we have to increase the production of the RBC, और यहाँ पे RBC की कंडीशन बढ़ जाती है, RBC का प्रोडक्शन बढ़ जाता है, जिसे बोलते हैं यहाँ पे एरिथ्रोपोएसिस। मैंने बताया था मेरे साथियों, एरिथ्रोपोएसिस, एरिथ्रोपोएसिस वो कंडीशन है फॉर्मेशन ऑफ RBC. RBC बढ़ेगी, कहां जाएगी मेरे साथी? इस ऑर्गन में, जिससे हाइपोक्सिया की जो कंडीशन वो कम हो जाती है। ये इस पूरा साइकिल है जो हमारे शरीर में चलता रहता है, ये पूरे शरीर में ऑटोमेटिक साइकिल है जिसमें आपकी कोई जरूरत नहीं पड़ती, आपका ब्रेन बड़ी आराम से आराम करता आराम करता रहे, यहाँ पे ये चीजें ऑटोमेटिकली होती रहती है। अब आप जरा देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बात RBC के बारे में। RBC की जब मैंने बात बताई आपको तो मैंने बताया इसका साइंटिफिक नेम यहाँ पे क्या है, एरिथ्रोसाइट है, सिंपल सी बात है। अगर आप ध्यान से देखें कि RBC हमारा कैसा है, सर्कुलर है, सही बात है सर, ये सर्कुलर तो है, लेकिन साथ ही साथ में ये देखिए अंदर से कैसा है, चपटा है, जिसे बोलते हैं बाइकॉनकेव। तो अगर आपसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जाए मेरे साथियों कि यहाँ पे RBC कैसा है, तो RBC यहाँ पे सर्कुलर है और कैसा पे बाइकॉनकेव है, बाइकॉनकेव शेप का है। क्या हमारे ह्यूमन RBC में कहीं पर आपको न्यूक्लियस नजर आ रहा है, क्या कहीं पर आपको केंद्रक नजर आ रहा है? तो आंसर है नो, हमारे ह्यूमन RBC में मेरे साथियों केंद्रक नजर नहीं आता है। तो ये सारे की सारे प्रॉपर्टीज है ह्यूमन RBC के बारे में, जरा समझिएगा। तो हमारे ह्यूमन RBC के अंदर केंद्रक नहीं पाया जाता, जब न्यूक, जब न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है तो इसकी डीएनए मैपिंग नहीं हो सकती है। क्या आप कभी यहाँ पे RBC का यूज करके किसी का डीएनए पता कर सकते हैं मेरे साथियों? तो आंसर है नहीं, because it doesn't have the nucleus. वहीं पे हम जब बात करते हैं इसमें माइटोकॉन्ड्रिया भी नहीं है, तो ये खुद की सेल्फ एनर्जी को प्रोड्यूस भी नहीं कर पाता है। यहाँ पे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी नहीं पाया जाता, जिसमें किसी प्रकार से अन्य प्रोटीन नहीं मिलने वाले, और नहीं इसमें गोल्गी कॉम्प्लेक्स या गोल्गी बॉडीज पाई जाती हैं। ये सारी चीजें हमारी ह्यूमन RBC में नहीं पाई जाती मेरे साथियों। लेकिन कुछ अपवाद है, कुछ एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन मैंने केमिस्ट्री में बहुत पढ़े थे, आज मैं biology में पढ़ रहा हूं, देखिए या पढ़ा भी रहा हूं जैसा आप कह सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ जीव हैं, कुछ यहाँ पे एनिमल्स हैं जिनकी RBC में केंद्रक पाया जाता है, जिनके RBC में न्यूक्लियस पाया जाता है। अगर मैं बात करूं वो कौन कौन से जीव हैं, देखिए ध्यान से, तो यहाँ पे लामा, देखिए पहाड़ी इलाकों में मिलने वाली ये भेड़ है जिसे बोलते हैं लामा। आप देख पा रहे हैं कैमल, तो कैमल की भी जो RBC है ना मेरे साथी, उसमें देखिए न्यूक्लियस पाया जाता है। और यहाँ पे मेंढक, अरे यार, तो यहाँ पे मेंढक है मेरे साथियों, मेंढक की RBC के अंदर भी यहाँ पे केंद्रक पाया जाता है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि यदि आप नीचे इलाके से चढ़ के पहाड़ी इलाके पे जाते हैं, तो आप जब नीचे इलाके से चढ़ के पहाड़ी इलाके पे जाएंगे तो आपके शरीर में RBC का क्या चेंजेस आने वाले हैं, तो सुनिए ध्यान से देखिए। आप जब नीचे इलाके से जाके पहाड़ी इलाके पे जाएंगे तो आपके शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, क्योंकि आप जैसे जैसे ऊपर जाएंगे वैसे वैसे ऑक्सीजन का जो लेवल है वो घटता चला जाता है।
तो हमारे शरीर में ऑक्सीजन की आपूर्ति को और ज्यादा बढ़ाने के लिए RBC की संख्या और RBC का शेप ये दोनों बढ़ेंगे। तो अगर आपसे पूछा जाए मेरे साथियों कि पहाड़ी इलाके पे जाने पर RBC की संख्या और RBC का RBC का जो आकार है ये दोनों बढ़ते हैं, दोनों घटते हैं, तो याद कर लीजिए मेरे साथियों पे क्या है, दोनों की संख्या बढ़ती है, दोनों यहाँ पे बढ़ जाते हैं। वहीं पर आप जब सोते हैं ना, तो सोते समय या आराम करते समय या विश्राम करते समय मेरे साथियों हमारे शरीर में RBC का जो काउंट है वो थोड़ा सा कम हो जाता है। देखिए बूढ़े लोगों के साथ ये बहुत बड़ी समस्या है। ये तो अच्छी बात है, चलो कोई दिक्कत नहीं, आप सो रहे हैं, लेकिन सर्दी के मौसम में ही आपको थोड़ा सतर्क रहना पड़ता है। होता क्या है कि सर्दी के मौसम में आप अपने ऊपर रजाइयां डाल देते हैं और ऐसा पैक करते हैं कि हवा भी बिल्कुल पास नहीं कर पाती। हो सकता है बहुत सारे कारण हो, आपको बात करनी हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मेरे साथ थोड़ा सा गैप रहना चाहिए, क्योंकि सोते समय वैसे ही हमारे शरीर में ऑक्सीजन का लेवल बहुत कम होता है, इवन यहाँ पे RBC की संख्या घट जाती है। तो ऐसा ना हो कि यदि यहाँ पे किसी प्रकार से एयर सर्कुलेशन ना हो तो आप यहाँ पे सफोकेशन का शिकार हो जाए और सोते सोते यहाँ पे इंसान की मृत्यु हो जाए। ऐसा हो सकता है, होता नहीं, हो भी सकता है, लेकिन सतर्क रहना चाहिए। तभी तो मेरे साथियों देखिए बहुत से लोग हैं जो सोते सोते ही मर जाते हैं। क्यों मर जाते हैं? क्योंकि उनके शरीर में RBC count यहाँ पे थोड़ा सा कम हो जाता है। तो ये सारी बातें मैंने बता दी हैं। तो RBC की संख्या जब कम हो जाती है तो उसे बोलते हैं एनीमिया, जैसा आपको मैंने पहले इस लेक्चर में बताया था। वहीं पर अगर यदि क्वेश्चन पूछा जाए आपसे, या क्वेश्चन ये पूछा जाए कि सर ये बता दीजिए यदि हमारे शरीर में RBC की संख्या बढ़ जाएगी, बहुत ज्यादा बढ़ जाए, एकदम से बढ़ जाए, तो हमारे शरीर में जब RBC की संख्या एकदम से बढ़ जाती है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे बोलते हैं पॉलीसाइथीमिया। यस मेरे साथी याद कर लीजिएगा कि हमारे शरीर में जब RBC की संख्या एकदम से बढ़ जाती है तो ऐसी कंडीशन को कहा जाता है पॉलीसाइथीमिया। क्या बोलते हैं मेरे साथी पॉलीसाइथीमिया। ये सारी बातें थी जो मैंने बताई आपको RBC के बारे में। चलिए अब नेक्स्ट हम बात करते हैं पे WBC के बारे में, that is यहाँ पे व्हाइट ब्लड कार्पल्स या व्हाइट ब्लड सेल, इसे हिंदी में कहते हैं मेरे साथियों पे श्वेत रक्त कणिकाएं। चलिए तो इनका जो फॉर्मेशन है वो कहां से होता है? तो हमारे शरीर में देखिए जो WBC हैं इनका फॉर्मेशन होता है पीली अस्थि मज्जा से। आप देख पाएंगे मेरे साथियों ये जो येलो येलो बोन मैरो नजर आने वाला आपको, तो ये ये पीली पीली यहाँ पे अस्थि मज्जा नजर आ रही है, इसे बोलते हैं यहाँ पे कौन सा फॉर्मेशन ऑफ द WBC. और यहां से हमारे व्हाइट ब्लड कार्पल्स का फॉर्मेशन होता है। हमारे शरीर में इनका जीवन इनका जीवन काल कितना है? तो तीन से पांच दिन, कभी कभी यहाँ पे पांच से सात दिन ये हमारे शरीर में जीवित रहती हैं। और देखिए ये ना हमारे शरीर में जो ब्लड होता है उसी में जाके समाप्त हो जाती है, ब्लड में ही जाके मिल जाती हैं। तो हम जब बात करते हैं WBC के बारे में मेरे साथियों, तो व्हाइट ब्लड कार्पल्स को देखिए एक नाम दिया गया है जिसे बोलते हैं ल्यूकोसाइट। तो ल्यूकोसाइट यहाँ पे नाम है किस पे, WBC का। हम जब बात करेंगे मेरे साथियों तो हमारे शरीर के अंदर इम्यूनिटी का जो डेवलपमेंट किया जा रहा है, इम्यूनिटी का जो विकास किया जा रहा है, वो यहाँ पे ल्यूकोसाइट के द्वारा किया जा रहा है, WBC के द्वारा किया जा रहा है। हमारे शरीर में किसी भी एंटीजन और किसी भी बाहर के पैथोजन से लड़ने का जो काम है वो WBC के द्वारा किया जा रहा है। और कहीं ना कहीं एंटीबॉडीज को स्ट्रॉन्ग करता है कौन सा हमारा डब्ल्यू बॉडी WBC. अगर हमारे शरीर में WBC की संख्या बहुत ज्यादा होगी तो हमारे शरीर में उतनी ही स्ट्रॉन्ग एंटीबॉडीज बनेंगे, और जितनी स्ट्रॉन्ग हमारे शरीर में एंटीबॉडीज होंगी आप उतनी जल्दी यहाँ पे किसी बीमारी को हरा सकते हैं। यहाँ पे बहुत से लोगों ने जैसे हराया भी है, ठीक है साथियों।
तो यहाँ पे बहुत सारे जो इन्फेक्शियस अटैक होते हैं, जैसे बैक्टीरिया है, वायरस है, जर्म्स हैं, उन सबको हमारे शरीर से सुरक्षित रखती है और यहाँ पे हो सकता है कि बहुत सारे अनवांटेड सेल्स को खत्म भी करती है यहाँ पे WBC. अगर WBC की बात की जाए तो मानव शरीर के WBC में या हमारे बॉडी के WBC में पांच तरह के WBC हैं जो पाई जाती हैं। आप स्क्रीन पर देख पाएंगे मेरे साथियों, जिसमें न्यूट्रोफिल्स है, इसानोफिल्स है, बेसोफिल्स है, मोनोसाइट है, लिम्फोसाइट है। सबसे ज्यादा संख्या में पाया जाने वाली जो WBC है वो है न्यूट्रोफिल्स। फिर यहाँ पे देखिए लिम्फोसाइट है 20 टू 40%, फिर यहाँ पे इसानोफिल्स है 1 टू 4%, यहाँ पे मोनोसाइट है 2 टू 8% और बेसोफिल्स है 0.5 से यहाँ पे 1% के आसपास। तो मानव शरीर में, ह्यूमन बॉडी में कौन सी WBC है जो सबसे ज्यादा संख्या में पाई जाती है? तो मानव बॉडी में या मानव शरीर में कौन सी WBC है मेरे साथियों? तो याद कर लीजिए यहाँ पे कौन सी, यहाँ पे न्यूट्रोफिल्स है। अब सुनो, WBC के अंदर ना हमने क्या कैटेगराइज कैटेगराइज किया, कैटेगराइज किया है, कैसे किया है जरा समझिएगा। तो यहाँ पे है ग्रेनुलोसाइट। देखिए ग्रेनुलोसाइट की हम जब बात करते हैं ये होता क्या है सारा समझिएगा साथियों। जो ग्रेनुलोसाइट है इसे बोलते हैं ऐसे WBC जिनमें प्रोटीन्स पाया जाता है और यहाँ पे तीन तरह के जो ग्रेनुलोसाइट सेल है वो पाए जाते हैं। ग्रेनुलोसाइट सेल जो सेल है वो पाए जाते हैं जिसमें न्यूट्रोफिल्स है, एसानोफिल्स है और बेसोफिल्स है। अगर बात की जाए कि यहाँ पे कौन कौन सी कंडीशन है जो WBC के चेंज होने से हो जाती है, तो हमारे शरीर में बहुत सारी कंडीशंस है जो इनके चेंज होने से होती हैं, जैसा आपके सामने दिया गया है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देखिए साथियों, अगर बात की जाए तो यहाँ पे पहली जो कंडीशन है वो है अप्लास्टिक एनीमिया, दूसरी कंडीशन है इवांस सिंड्रोम, तीसरी है एचआईवी और चौथी यहाँ पे लुकेमिया या लुकेमिया या लुकेमिया कह सकते हैं आप, जो भी आप कहना चाहें से। देखिए बच्चे, अगर हम बात करते हैं पे अप्लास्टिक एनीमिया के बारे में, तो ये एक ऐसी कंडीशन है जिसमें पर्सन के यहाँ पे जो स्टेम सेल्स होते हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं बोन मैरो के अंदर। और यहाँ पे देखिए हम जब बात करते हैं मेरे साथियों, यहाँ पे RBC और WBC का फॉर्मेशन नहीं हो पाता है, ये कंडीशन है। तो अगर आपसे पूछें कि अप्लास्टिक एनीमिया क्या होती है, तो इसमें हमारे शरीर में ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन नहीं हो पाता है। ब्लड सेल्स की फॉर्मेशन करने वाले जो स्टेम सेल्स होते हैं बोन मैरो में, वो यहाँ पे खत्म हो जाते हैं। वहीं पे जब बात करते हैं एचआईवी के बारे में, देखिए एचआईवी वायरस है और एड्स यहाँ पे कंडीशन है, एड्स यहाँ पे अवस्था है। तो हम जब बात करते हैं मेरे साथियों एचआईवी के बारे में, देखिए तो एचआईवी एक, एक ऐसी कंडीशन है जिसमें हमारी बॉडी यहाँ का हमारी बॉडी का जो इम्यून सिस्टम इतना कमजोर हो जाता है कि वो किसी भी वायरस से लड़ नहीं पाता है, किसी भी बाहर के पैथोजन से लड़ नहीं पाता है। और ये तब होता है जब हमारे शरीर के अंदर WBC की संख्या बहुत ज्यादा घट जाती है। जैसा आपको मैंने बताया कि जब हमारे शरीर में WBC की संख्या घटेगी तो हमारे शरीर के अंदर एंटीबॉडीज और हमारे शरीर का इम्यून सिस्टम घट जाएगा और छोटी से छोटी बीमारी भी हमें बहुत ज्यादा असर कर सकती है। तो एचआईवी की कंडीशन के अंदर मानव शरीर में जो WBC की संख्या है वो बढ़ती है घटती है, तो आंसर याद कर लीजिए मेरे साथियों, यहाँ पे घट जाती है।
वहीं पे हम जब बात करते हैं, देखिए यहाँ पे WBC की संख्या कितनी ज्यादा घट चुकी है, आप देख पाएंगे मेरे पीछे अपनी स्क्रीन पर। वहीं पे हम जब बात करते हैं मेरे साथ में ल्यूकेमिया के ल्यूकेमिया के बारे में देखिए, तो जो ल्यूकेमिया है या ल्यूकेमिया है ये एक ऐसी कंडीशन है जिसमें मेरे साथियों जिसमें देखिए हम जब बात करते हैं मेरे साथियों तो WBC की संख्या बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। आप नॉर्मल ब्लड देख पाएंगे, इसमें WBC की संख्या देखिए नॉर्मल है, ज्यादा बड़ी नहीं है, लेकिन ल्यूकेमिया की कंडीशन के अंदर यहाँ पे WBC की संख्या बहुत ज्यादा है। और यहीं से देखिए मेरे साथियों एक रोग होता है जिसे बोलते हैं ब्लड कैंसर। तो ब्लड कैंसर यहाँ पे कब होता है? जब हमारे शरीर में WBC की मात्रा कम होती है, बहुत ज्यादा हो जाती है। तो याद कर लीजिएगा कि ब्लड कैंसर की समस्या तब आती है जब हमारे शरीर में WBC एकदम से ड्रास्टिकली यहाँ पे बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो हमारे शरीर में WBC के चेंज होने से दो कंडीशन बनती है, याद कीजिएगा। देखिए तो पहली कंडीशन है जिसे बोलते हैं ल्यूकोसाइटस या ल्यूकोसाइटोसिस। तो ल्यूकोसाइटोसिस की कंडीशन में WBC बढ़ जाती है और यहाँ पे जो कंडीशन मेरे साथियों से बोलते हैं ब्लड कैंसर। और यहाँ पे दूसरी कंडीशन है जिसे बोलते हैं ल्यूकोपेनिया। तो ल्यूकोपेनिया के कंडीशन में मानव शरीर के अंदर WBC की संख्या बहुत ज्यादा घट जाती है और यहाँ पे हमारे शरीर के अंदर एंटीबॉडीज भी कम हो जाएंगी और हमारे शरीर का जो इम्यून सिस्टम है वो घट जाएगा मेरे साथियों। और यहाँ पे जो कंडीशन होती है वो कौन सा पे एड्स है। तो एड्स बीमारी में कौन सी कंडीशन है जो मानव बॉडी में हो सकती है, यहाँ पे ल्यूकोसाइटोसिस की है या फिर ल्यूकोपेनिया की है? तो याद कर लीजिए मेरे साथ, यहाँ पे कौन सा पे ल्यूकोपेनिया की है, आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब हम बात करते हैं यहाँ पे देखिए ब्लड Platelets के बारे में, जिन्हें बोलते हैं रक्त बिंबाणु। जैसा आप देख पा रहे हैं कि इनका जो मेन काम है वो है क्लॉटिंग फैक्टर को बढ़ाना, यानी कि हमारे शरीर के अंदर जहां पे घाव लग जाता है तो घाव को भरने के लिए जो फैक्टर्स होते हैं उनको बढ़ाना, और हमारे शरीर के अंदर जो क्लॉटिंग फैक्टर करने का जो मेन कार्य किया जा रहा है वो रक्त बिंबाणु के द्वारा ही किया जा रहा है। इनका निर्माण कहां से होता है, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो मानव बॉडी में हमारे शरीर के अंदर जो Platelets का फॉर्मेशन है वो होता है कहां से, बोन मैरो से, और आप कह सकते हैं पे येलो बोन मैरो से, पीली अस्थि मज्जा से। यस मेरे साथियों, पीली अस्थि मज्जा से ही इनका फॉर्मेशन किया जाता है, पीली अस्थि मज्जा में ही इनका फॉर्मेशन होता है। अब क्वेश्चन पूछेंगे सर इनकी मेन मेन प्रायोरिटीज क्या है, इनके अंदर क्या क्या चीजें पाई जाती हैं। तो Platelets को मेरे साथियों नाम दिया है जिसे बोलते हैं थ्रोम्बोसाइट्स। यस मेरे साथियों, यहाँ पे Platelets का जो वैज्ञानिक नाम है, जो साइंटिफिक नेम है वो क्या पे, तो Platelets का जो वैज्ञानिक नाम है वो है थ्रोम्बोसाइट। और ये स्मॉल होते हैं, कलरलेस हैं, और मेरे साथियों ये क्लॉट और यहाँ पे ब्लड को स्टॉप करने का काम करते हैं। अगर बात की जाए कि इनका निर्माण कहां पे होता है, तो इनका निर्माण होता है अस्थि मज्जा के अंदर। अगर क्वेश्चन पूछा जाए मेरे साथियों तो Platelets का कोई यहाँ पे शेप फिक्स नहीं है, ये इरेगुलर इन शेप होते हैं, इनका साइज कहीं पे बढ़ता घटता रहता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इनमें भी न्यूक्लियस नहीं पाया जाता। जब इनमें न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है तो क्या आप इनके द्वारा यहाँ पे डीएनए मैपिंग कर सकते हैं? तो आंसर है नो, इनके द्वारा हम डीएनए मैपिंग नहीं कर पाते मेरे साथियों। और इनका जो एवरेज लाइफ स्पैन है, इनका जो एवरेज जीवन काल है वो होता है 3 से 5 दिन का। इनकी मृत्यु देखिए रक्त में ही हो जाती है।
अब हमारे शरीर में देखिए platelets का जो काउंट है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे शरीर में platelets की संख्या बहुत इंपॉर्टेंट मानी गई है। देखिए ये कहा गया है कि कम से कम यहाँ पे डेढ़ लाख platelets तो होनी चाहिए पर माइक्रोलीटर। नॉर्मल की जब बात करते हैं तो नॉर्मल यहाँ पे डेढ़ लाख से साढ़े चार लाख यहाँ पे platelets होनी चाहिए पर माइक्रोलीटर। और मैक्सिमम कंडीशन में यहाँ पे देखिए हम जब बात करते हैं तो पचास लाख से एक करोड़, ये जो platelets की संख्या मैं वो बता रहा हूँ, तो सॉरी ठीक है, माफ कीजिए बेटा, पांच लाख से यहाँ पे दस लाख है, सॉरी, तो पांच लाख से दस लाख यहाँ पे platelets हैं जो पर माइक्रोलीटर यहाँ पे होनी चाहिए। अगर बात की जाए तो platelets की संख्या जब बढ़ती है, जब घटती है, तो इनसे भी बहुत सारे डिसीज बनती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं बताऊंगा, don't worry, ठीक है। हम जब बात करते हैं platelets की तो platelets हमारे शरीर में ब्लड क्लॉटिंग करती हैं, जैसा आपको मैं बता चुका हूं। जब हमारे शरीर में देखिए डेंगू होता है, ये हमें डेंगू बीमारी हो जाती है, मलेरिया बीमारी हो जाती है, तो हमें बहुत थकावट का एहसास होगा, हमारे हमारे शरीर में एनर्जी नहीं बनती। यस, आप ये भी याद कर लीजिएगा कि हमारे शरीर में एनर्जी प्रोवाइडिंग भी यहाँ पे platelets को ही माना गया है। हमारे शरीर में एनर्जी जब मिलती है वो platelets के थ्रू ही मिलती है। हमें हमारे शरीर में देखिए स्फूर्ति का एहसास भी हमें platelets के माध्यम से होता है। तो जब डेंगू की बीमारी हो जाती है तो हमारे शरीर में platelets का जो लेवल है बहुत कम हो जाएगा, बहुत कम हो जाता है, और ऐसी कंडीशन को बोलते हैं थ्रोम्बोसाइटोपिनिया। यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि platelets की यहाँ पे कमी को क्या कहा जाता है, तो मानव शरीर में platelets की कमी को कहा जाता है थ्रोम्बोसाइटोपिनिया। और इस कंडीशन में थ्रोम्बोसाइटोपिनिया, और इस कंडीशन में कहते हैं कि आप ज्यादा मात्रा में फल खाएं। देखिए बकरी का दूध हो गया, वो इस समय हमारे शरीर के अंदर platelets की संख्या को बढ़ाने का काम करती है। वहीं पे हम जब बात करते हैं मेरे साथ थ्रोम्बोसाइटोपिनिया की, तो थ्रोम्बोसाइटोपिनिया में जब platelets की संख्या बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो हमारे शरीर में जो ब्लड का क्लॉटिंग है वो सही रूप से नहीं हो पाता, और जब हमारा शरीर यहाँ पे ब्लड क्लॉटिंग सही रूप से नहीं कर पाता है तो ऐसी कंडीशन को बोलते हैं हीमोफीलिया। तो ये आपसे पूछेंगे कि जब हमारा शरीर हमारे ब्लड क्लॉटिंग को करने में असक्षम हो जाता है, नहीं कर पाता है, तो ऐसी कंडीशन को क्या कहा जाता है मेरे साथियों, इसे बोलते हैं हीमोफीलिया। और platelets की संख्या जब हमारे शरीर में बहुत ज्यादा बढ़ जाती है तो उसे बोलते हैं थ्रोम्बोसाइटोसिस। क्या बोलते हैं मेरे साथ यहाँ पे? थ्रोम्बोसाइटोसिस। और ये कंडीशन होती है पे कैंसर की। यस, कैंसर की कंडीशन के अंदर भी यहाँ पे platelets की संख्या बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। तो मेरे साथियों ये था हमारा पूरा का पूरा ब्लड, और मैंने आपको आज ब्लड कंपोनेंट्स के बारे में बहुत सारी बातें डिटेल से बता दी हैं। मेरे साथियों देखिए harish tiwari सर जो मैं हूँ, यहाँ पे बहुत सारी क्लासेस चल रही है मेरी पैरेलली। आप रोज मेरे साथ ज्योग्राफी पढ़ सकते हैं वाईफाई स्टडीज पर। यहाँ पे मेरा एसएससी जीडी का स्पेशल बैच चल रहा है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, रोज सुबह छह बजे होती है हमारी करंट अफेयर्स की क्लास आपके बहुत ही प्यारे चैनल world affairs के अंदर। नोट्स को प्राप्त करने के लिए, पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका नाम है harish tiwari sir Unacademy. आपको मेरा टेलीग्राम चैनल दिया गया है मेरे साथियों, जिसमें मेरी फोटो है with the same T shirt. आप उसे ज्वाइन जरूर कीजिएगा for the latest information of the videos and the PDF. सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, आप Unacademy के किसी भी सब्सक्रिप्शन को अनलॉक करने के लिए मेरा कोड यूज कर सकते हैं जिसका नाम है HTSIR10। तो आप जब Unacademy का सब्सक्रिप्शन लें तो ये फीस पे ना कीजिएगा मेरे साथियों, यूज कीजिए मेरा कोड that is HTSIR10। बहुत फायदे हैं आपको, इसी तरह से बेहतरीन बेहतरीन कंटेंट है लगातार मिलने वाला है Unacademy के प्लस कोर्सेज पे। आपको देखिए एक सिस्टमेटिक वे में सारी की सारी चीजें मिलने वाली है। और सबसे मेन बात यह कि आप अपनी तैयारी का आकलन कर सकते हैं by live test and quizzes. तो साथियों देखिए ये था आज का हमारा पूरा क्लास और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको इस क्लास में बहुत कुछ नया सीखने को जरूर मिला होगा। साथियों चीजें पसंद आई हैं तो शेयर जरूर कीजिएगा, लाइक जरूर कीजिएगा और कम से कम मुझे 20 से पच्चीस हजार यहाँ पे लाइक्स चाहिए और उतने ही यहाँ पे कमेंट जरूर चाहिए। ये आपकी नैतिक जिम्मेदारी है कि आप इस वीडियो को कितना शेयर करते हैं। तो हम मिलते हैं यहाँ पे और भी बेहतरीन सेशन के साथ में। तब तक के लिए मेरे साथियों जय हिंद, जय भारत।